फ्रेंज आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे चेक करें अधार पैयन कार्ट से लिंक है या नहीं लिंक है किस तरीके से पता लगाया जाए जी हां दोस्तों इसको पता करने के लिए हम सबसे पहले कोई सावी ब्रावजर उपन करते हैं ब्रावजर उपन करने के बाद कुछ इस तरीके का डैस बोट खुलेगा इसका अब यहां पर आपको सेकेंड वाले नंबर पे लिंक अधार स्टेटस यहां पर शो कर रहा है इस पर हमें क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर पैय नंबर डालना है और यहां पर अधार नंबर ड डालते हैं, pen number और अधार number डालने के बाद, यहां पर show कर रहा है, view link अधार status, इस पर हमें click करना है, right side में, view link अधार status, इसो पहार क्लिक करते हैं, अब आप देख पाएंगे, यहां पर show कर रहा, your pen already link given अधार, यानि कि, यहां पे already link है जदी आपको pen card से अधार card link करना है link नहीं है तो तीसरे वाले number पे click करना है और यहां पे जैसे जैसे पूछ रहा है वैसे वैसे आपको fill करते जाना है अधार number और pen number डालने के बाद सारे step follow करने होंगे step by step follow करेंगे तीन step है total फैले स्टेप में डिटेल इंट्री करेंगे दूसरे स्टेप में वेरिफिकेशन तीसरे स्टेप में वेरिफाय हो जाएगा हो सकता है कुछ चार्जस कटें दूसरा भी ऑप्शन है दोस्तों अधार लिंक करने का आप पैन करेक्शन वाला फॉर्म फिल कर देंगे विदाओट किसी चेंजिंग के आप पैन कार्ड भी आ जाएगा और अधार लिंक भी हो जाएगा जी हां दोस्तों तो दोस्तों यह थी जानकारी आप किस तरीके से अपने पैन कार्ड को अधार कार्ड से लिंक कैसे करें वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक क शेयर करें अगर आप चैनल पे नए आये हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके गैल आइकन जरूर प्रस कर लें जिससे जितने भी अपकमिंग वीडियोज है नए नए आने वाले सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलते रहें